JAI SHRI KRISHNA। कैसे हैं आप सब लोग? हम आप सभी लोगों के लिए ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि आप सभी लोग बहुत स्वस्थ रहें, मस्त रहें, खुश रहें और अपने जीवन में आगे बढ़ें। आप ढेर सारी सफलता हासिल करें। आप जो भी चाहते हैं, जो सही है आपके लिए, जो पॉजिटिव है आपके लिए, वो सब कुछ आपको ज़रूर मिले। हम आप सभी लोगों के लिए ईश्वर से ऐसी ही प्रार्थना करते हैं, ऐसी ही कामना करते हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके channel spiritual love 1111 में। आज हम बताने वाले हैं कि आपके पार्टनर आपसे क्या बोलना चाहते हैं, आपसे क्या कहना चाहते हैं। ये कोई भी हो सकते हैं, ठीक है? तो चलिए सबसे पहले मेडिटेशन कर लेते हैं। आंखें बंद करिए दो मिनट हमारे साथ और सबसे पहले गायत्री मंत्र का उच्चारण करिए। गायत्री मंत्र पॉजिटिविटी को बढ़ाने के लिए और नेगेटिविटी को भगाने के लिए सबसे ज़्यादा पावरफुल है। हम्म, तो आंखें बंद कर लीजिए। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्।
हम आशा करते हैं कि आपको अच्छा लगा होगा, आपको अच्छा महसूस हुआ होगा। चलिए, आपने पाइल चूज़ कर लिया क्या? हम्म, अब आप अपनी रीडिंग देखिए। देखिए, अगर किसी वजह से ऐसा होता है कि जो ऑप्शन आप चूज़ करते हैं वो आपसे मैच नहीं करता है, तो समझदारी ज़रूर दिखाएं, क्योंकि ये जर्नल रीडिंग है, आपकी पर्सनल रीडिंग नहीं है, ठीक है। और अगर आप हमसे पर्सनल रीडिंग लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा नंबर है, नंबर है eight seven three seven zero eight seven four one four, eight seven three seven zero eight seven four one four. लेकिन पर्सनल रीडिंग पेड होती है, ठीक है। और हाँ, कमेंट बॉक्स में जो लोग हमारे नाम से आपको नंबर दे रहे हैं वो हमारा पिक्चर यूज़ कर रहे हैं, लेकिन वो हम नहीं हैं, तो प्लीज़ आप उनसे सावधान रहें, बच के रहें। अगर आपके पैसे फंसते हैं, अगर आप वहाँ पर फंस जाते हैं, आपके साथ कुछ भी हो जाता है, तो उसमें हमारी कोई ज़िम्मेदारी नहीं होगी, ठीक है। जय श्री कृष्णा। ऑप्शन नंबर वन, कैसे हैं आप? हम आशा करते हैं कि आप स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, खुश होंगे और अपनी ज़िंदगी में ढेर सारी सफलता हासिल कर रहे होंगे, अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ रहे होंगे। चलिए अब आपकी बारी है, लिखिए। हाँ, ईश्वर के आशीर्वाद से, ईश्वर की कृपा से मैं बहुत खुश हूँ, स्वस्थ हूँ, मस्त हूँ, बहुत सारी सफलता हासिल कर रहा हूँ और अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ रहा हूँ, आगे बढ़ रही हूँ। Thank you universe, thank you so much. लिखिए, इसी वक्त लिखिए पहले, अब से आपको हमेशा लिखना है। ये एक स्ट्रॉन्ग manifestation है। हम जैसा लिखते हैं हम वैसा ही मैनिफेस्ट करते हैं, हम जैसा सोचते हैं हम वैसा ही आकर्षित करते हैं। तो क्यों ना पॉजिटिव लिखा जाए, सकारात्मक लिखा जाए, अपनी सोच को, अपने विचारों को सकारात्मक बनाया जाए।
हमारा उद्देश्य सिर्फ रीडिंग करना नहीं है, हमारा उद्देश्य आप सबके जीवन को परिवर्तित करना है, आप सबकी ज़िंदगी में एक रोशनी की किरण लानी है, आपको ज़िंदगी में आगे बढ़ते हुए देखना है। ठीक है, हम आशा करते हैं कि आपने लिख लिया होगा। डियर, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके channel spiritual love double one double one में। आप जानना चाहते हैं कि आपके पार्टनर आपसे क्या बोलना चाहते हैं, आपसे क्या कहना चाहते हैं। चलिए सबसे पहले साइन और एलिमेंट्स की बात कर लेते हैं। इधर कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसियस बहुत स्ट्रांग है। कर्क, वृश्चिक, मीन राशि। एरिस, लियो, सैजिटेरियस भी है। मेष, सिंह, धनु राशि। टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन भी है। वृषभ, कन्या, मकर राशि। जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस भी है। मिथुन, तुला, कुंभ राशि। उनके डेट ऑफ बर्थ की बात करते हैं जिनके लिए आप रीडिंग देख रहे हैं। किसी महीने की छः तारीख, ग्यारह तारीख, पाँच तारीख, तीस तारीख, इकतीस तारीख, एक तारीख, बारह तारीख, दस तारीख, अट्ठाईस तारीख, सोलह तारीख, चौदह तारीख, बाईस तारीख, उन्नीस तारीख, तेरह तारीख, नौ तारीख। ठीक है। बर्थ मंथ जून, मई, फरवरी, नवंबर, जनवरी, मई, मार्च। ठीक है, ये है उनका बर्थ मंथ। इनिशियल बताते हैं C H P R O M D Y A G U L P S V. ठीक है, ये है उनका इनिशियल। एक बात और, अगर कभी-कभी रीडिंग पूरी मैच होती है, डेट ऑफ बर्थ, इनिशियल और बर्थ मंथ मैच नहीं होता, तो ज़्यादा फिक्र ना किया करें। रीडिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है मैच करना। ये चीज़ें कभी-कभी मैच करती हैं, कभी-कभी नहीं करती। और अगर दोनों चीज़ें मैच कर जाएं तो फिर सोने पे सुहागा, है ना। आपको पता है वो आपसे क्या बोलना चाहते हैं? बताएं? पक्का? आंखें बंद करिए। हम्म, बंद कर ली आंखें? पक्की बात? हम्म। तुम्हारे सिवा कुछ ना चाहत करेंगे कि जब तक जिएंगे मोहब्बत करेंगे। तुम्हारे सिवा कुछ ना चाहत करेंगे कि जब तक जिएंगे मोहब्बत करेंगे, कि जब तक जिएंगे मोहब्बत करेंगे। नज़र चाहती है दीदार करना, ये दिल चाहता है तुम्हें प्यार करना। नज़र चाहती है दीदार करना, ये दिल चाहता है तुम्हें प्यार करना। तुम्हारी वफा में डूबे रहे हम, है क्या हाल दिल का ये कैसे कहें हम। सज़ा रब जो देगा वो मंजूर होगी कि अब हम तुम्हारी इबादत करेंगे। सज़ा रब जो देगा वो मंजूर होगी कि अब हम तुम्हारी इबादत करेंगे। तुम्हारे सिवा कुछ ना चाहत करेंगे कि जब तक जिएंगे मोहब्बत करेंगे। हम्म? कि जब तक जिएंगे मोहब्बत करेंगे, तुम्हारे सिवा कुछ ना चाहत करेंगे। वो ये बोलना चाहते हैं आपसे, वो ये कहना चाहते हैं आपसे, वो आपसे कहना चाहते हैं I love you so much, तुमसे बहुत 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 प्यार है, मुझसे शादी करोगे, मेरे हम सफ़र बनोगे? सुनो, अभी जो अभी जो मेरा दिल है ना, सिर्फ आपके लिए धड़कता है और इस दिल में बहुत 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 बेशुमार मोहब्बत है आपके लिए। कभी सोचा ही नहीं था कि मेरा दिल इस कदर चोरी होगा। कभी सोचा ही नहीं था कि आपसे मिलने के बाद, आपको देखने के बाद मुझ में मेरा वजूद ही नहीं रह जाएगा। कोई इस कदर हर वक्त, दिन रात, हर टाइम मेरे दिल दिमाग में कैसे सवार हो सकता है? आप यकीन नहीं करोगे कि मेरे दिल पे हर वक्त आपका जुनून सा चढ़ा रहता है। जैसे आपको सोचना, आपको देखना, आपको सुनना सुकून सा देने लगा है। मुझे नहीं पता हमारा क्या रिश्ता है, मुझे नहीं पता कि लोग इस रिश्ते को किस तरह से देखेंगे, मुझे नहीं पता कि आप क्या सोचोगे या फिर और लोग क्या सोचेंगे। बस ये जो प्यार है ना, बहुत प्योर है अंदर से, मतलब कि इसमें कोई छल कपट नहीं है, कोई मतलब वाला नहीं है। पता नहीं क्यों ऐसा एहसास होता है जैसे ईश्वर ने आपको मेरे लिए ही बनाया है, हम एक दूसरे के लिए ही बने हैं। भले ही कुछ लोग यहाँ पर देर से मिले हैं। हाँ, आपको हो सकता है कि मुझ पर यकीन ना हो, आपको हो सकता है कि मुझ पर यकीन ना हो, क्योंकि मेरे बारे में भी उल्टा सीधा बोलने वाले बहुत लोग मिल जाएंगे आपको। देखो, दुनिया में ना हम हर व्यक्ति के साथ उसी तरह से व्यवहार करते हैं जैसा वो हमसे करता है। अगर किसी ने अच्छे से बात की तो हम भी अच्छे से बात करेंगे, मतलब कि जो जैसा है उससे वैसे ही बात करेंगे। तो कुछ लोग इसमें अच्छा बोलते हैं तो कुछ लोग बुरा बोलते हैं, लेकिन हम एक्चुअल में क्या हैं ये आपको तभी पता चलेगा जब आप हमसे बात करेंगे, जब आप हमसे डायरेक्टली बात करेंगे, हमें जानने की कोशिश करेंगे। हम्म? और हाँ, देखो, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि जितने भी इश्यूज़ हैं हमारे बीच, age difference issue, long distance issue या फिर फैमिली इशू भी बहुत स्ट्रांग है, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बस आप मेरे बन जाओ, ये चाहता हूँ मैं, ये चाहती हूँ मैं। पता नहीं क्यों इतनी रेस्पेक्ट, इतना प्यार, अंदर से एक झुकाव, एक समर्पण सा फील होता है आपके लिए, जो किसी के लिए भी नहीं है। देखो, अट्रैक्शन बहुत लोगों से हो सकता है, किसी की खूबसूरती देखकर, किसी का टैलेंट देखकर, समझ रहे हैं, किसी भी चीज़ के लिए किसी से भी अट्रैक्शन हो सकता है, अटैचमेंट भी हो सकती है। अक्सर ऐसा होता है कि कुछ लोग हम जैसे साथ रहने लगते हैं, फिर किसी से हम ज़्यादा बातचीत करने लगते हैं, मिलने जुलने लगते हैं, तो उनसे अटैचमेंट हो जाती है। लेकिन प्यार बिल्कुल अलग चीज़ है। प्यार सिर्फ सुकून देता है, अटैचमेंट दर्द देती है, पर प्यार सुकून देता है। मुझे ऐसा लगता है कि मुझे पहली बार मोहब्बत हुई है। हाँ, मैं ये नहीं कहता, मैं ये नहीं कहती कि मेरी ज़िंदगी में कुछ लोग आए नहीं, गए नहीं। मुझे भी ज़िंदगी का बहुत अनुभव है, मैं भी जानता हूँ। लेकिन पता नहीं क्यों आपसे मिलकर ऐसा लगा कि जैसे बरसों की पहचान है हमारी, एक झुकाव है आपके लिए। देखो, एक बात बताऊँ आपको अपने बारे में, मुझे हर किसी के सामने झुकना पसंद नहीं है। मैं झुकता नहीं हूँ, मैं झुकती नहीं हूँ किसी के सामने। अगर मेरी कोई गलती नहीं तो मैं क्यों झुकूँ किसी के सामने। मुझे हमेशा ऐसा ही लगता है कि अगर आपकी कोई गलती नहीं है तो आपको बार-बार झुकना नहीं चाहिए। अगर आप बार-बार किसी के सामने झुकते हैं तो लोग आपको गिरा हुआ इंसान समझ लेते हैं। वो समझ लेते हैं कि इसकी कोई रेस्पेक्ट ही नहीं, इसकी कोई सेल्फ रिस्पेक्ट नहीं है। तो कभी-कभी लोग मुझे बहुत एटीट्यूड वाला, घमंड वाला, ईगोस्टिक व्यक्ति समझ लेते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। मैं उन्हीं के सामने झुकता हूँ, उन्हीं के सामने झुकती हूँ जो उस लायक होते हैं। और ये पहली बार ऐसा हुआ है कि किसी इंसान के प्रति मेरा झुकाव हो रहा है, जैसे कि मैं झुक जाऊँ, जैसे कि मैं पूरा समर्पित हो जाऊँ, जैसे कृष्ण का राधा के लिए था समर्पण, महादेव का महादेवी के लिए था समर्पण, पूर्ण समर्पण, एक झुकाव। जैसे कि एक होता है ना कि हम हर किसी के सामने रो नहीं सकते, हम हर किसी से हर बात नहीं कह सकते। हमें लगता है कि पता नहीं वो क्या सोचेगा, फिर इन फ्यूचर वो उस बात को लेकर हमें ब्लैकमेल करे या फिर उस बात को लेकर वो हमें किसी भी तरह से परेशान कर सकता है, या फिर हमारी कमज़ोरी किसी को पता चल जाएगी। लेकिन पता नहीं क्यों आपके सामने बहुत बहुत झुकाव महसूस होता है, जैसे कि आपके सामने मैं झुक भी जाऊं, मैं नतमस्तक हो जाऊं, तो कभी ऐसा नहीं लगेगा कि मेरा ईगो या फिर मेरा आत्मसम्मान ख़त्म हो गया। वो बढ़ ही जाएगा, क्योंकि आप में वो काबिलियत है, क्योंकि आप हो उस लायक। और हाँ, मैं इस रिश्ते को कोई दो चार दिन का ऐसा नहीं बनाना चाहती, ऐसा नहीं बनाना चाहता। इस रिश्ते को मैं बहुत लंबा, इस ज़िंदगी तक के लिए तो पक्की बात है, इवन मैं अगले कई जन्मों तक आपकी होना चाहती हूँ, आपका होना चाहता हूँ। पता है, पहले ना मेरा मन भटकता था इधर उधर, इत कभी इसकी तरफ कभी उसकी तरफ, कभी कोई अच्छा इंसान दिखा, किसी से बातें की तो अट्रैक्शन हुआ। पता नहीं जब से आप आए हो ना, जैसे सब कुछ शांत हो गया, जैसे कि अब किसी भी तरफ मन नहीं जाता। अब ये आंखें इधर उधर के चक्कर नहीं काटती हैं, किसी और को देखने का मन नहीं करता। तेरे चेहरे से यूं नज़र नहीं हटती, नज़ारे हम क्या देखें। अब किसी और नज़ारे को देखने की ज़रूरत ही नहीं लगती। हमें ऐसा लगता है कि हमारा बहुत केयरिंग कनेक्शन है, और ऐसा लगता है जैसे कि हम एक दूसरे के साथ बहुत खुश रहेंगे इन फ्यूचर। जैसे कि हम दोनों के अंदर ना बहुत अंडरस्टैंडिंग है एक दूसरे के लिए, और जैसे हम दोनों ही एक दूसरे को कंप्लीट करते हैं। हम दोनों ही कभी एक दूसरे को दर्द नहीं दे सकते, तकलीफ़ नहीं देंगे, हम एक दूसरे का हमेशा साथ देंगे, मुझे ऐसा लगता है। Will you marry me? क्या तुम मुझसे शादी करोगे? क्या तुम मेरा साथ दोगे? अब देखो, ये जो हमने बताया ना कि वो क्या बोलना चाहते, क्या कहना चाहते, ये वो बोल रहे हैं, ठीक है, <laughs> ये वो बोल रहे हैं, हम्म? ये उनकी फीलिंग्स हैं आपके लिए, बहुत प्योर फीलिंग्स हैं, सच में बहुत प्योर, बहुत प्योर। कुछ लोगों के लिए हमें ऐसा लगता है कि शायद ये आपके कोई फ्रेंड है। हाँ, आप दोनों बहुत अच्छे दोस्त हो, और हो सकता है एक ही जगह का, एक ही जगह पर आप लोग काम करते हो, या फिर एक ही जगह पढ़ते हो, या फिर आपके रिश्तेदार हैं, मतलब कि कुछ ऐसा कनेक्शन है। बहुत कम लोग हैं जो इंटरनेट के थ्रू मिले हैं, ऑनलाइन मिले हैं। अच्छा, हम आपकी एनर्जी की बात करें तो आपकी ज़िंदगी में भूचाल बहुत है, आपकी ज़िंदगी आसान नहीं है, आपकी ज़िंदगी में उलझने बहुत हैं, कॉन्फ्लिक्ट्स बहुत हैं, बहुत ज़्यादा उलझन है। हमें ऐसा भी लगता है कि आप में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनकी फैमिली शायद इस रिश्ते के लिए कभी एग्री नहीं करेगी। आपको ऐसा लगता है कि हम कभी एक नहीं हो सकते। ये बात अलग है कि आपको भी ऐसा लगता है कि आपकी मंजिल हूँ मैं, मेरी मंजिल आप हैं, लेकिन फिर भी आपको तूफ़ानों से डर लगता है। आपके लिए सब कुछ इतना आसान नहीं है जितनी आसान तरीके से सब कुछ देख रहे हैं, या फिर जितनी आसान तरीके से सब कुछ ये बोल रहे हैं। सब आपके लिए इतना आसान नहीं है। और एक बात और, कुछ हैं आपकी ज़िंदगी की ऐसी चीज़ें जिसके चक्कर में आपने बहुत कुछ खोया है। तो आपको ऐसा लगता है कि यार मेरा पास्ट मेरा पीछा नहीं छोड़ता, मेरा पास्ट मेरा पीछा नहीं छोड़ता, और अगर मैं इस इंसान के साथ आगे बढ़ भी जाऊं, लाइक चलो ठीक है मुझे ज़िंदगी जीनी चाहिए, तो क्या भरोसा है कि फिर मेरा पास्ट मेरे फ्यूचर में नहीं आएगा। और एक बात और, अगर आप लोग अच्छे दोस्त हैं या फिर आप लोग एक साथ वर्क करते हैं, काम करते हैं, तो हमें ऐसा लगता है कि आपके खिलाफ इन्हें भड़काने वालों की कमी नहीं है, पर ये कभी भड़कते नहीं। आपको शायद ऐसा डर लगता होगा कि मेरे बारे में कोई से कुछ कह ना दे, कोई कह ना दे, या फिर इनके बारे में आपसे बहुत भला बुरा लोग बोलते होंगे कि ये ऐसा है, ये ऐसी है, ये ये है, वो वो है, इसके बहुत अफेयर्स थे, ये मतलब भड़काने वाली बातें आपको शायद लोग ऐसा बोलते होंगे। क्या फ़र्क पड़ता है? तो ये पता है क्या सोचते हैं ये जो आ, आपके पर्सन हैं, अगर इनका कोई पास्ट भी होगा ना तो इन्हें इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ट्रस्ट मी। ये आपके साथ बहुत स्ट्रॉन्ग कनेक्शन Feel करते हैं, बहुत स्पिरिचुअल कनेक्शन Feel करते हैं। और पता है ये आपको ज़िंदगी की सारी खुशियाँ देना चाहते हैं, क्योंकि इन्हें कोई डिज़र्विंग पर्सन चाहिए था। एक होता है ना कि ताजमहल तो हम भी बना दें, पर सामने वाला भी तो उस लायक होना चाहिए। समर्पण हर किसी के लिए नहीं होता, अंतरात्मा में झुकाव हर किसी के लिए नहीं होता, कुछ लोगों के लिए ही होता है। तो ऐसे ही इनकी आत्मा आपके सामने झुकने लगी है। सजदे सर झुकता है यारा मैं क्या करूं, और तुझ में रब दिखता है यारा मैं क्या करूं। तो इनका इतना समर्पण है आपके लिए कि इन्हें इस बात से कोई फ़र्क ही नहीं पड़ेगा। अब देखो वो क्या बोलना चाहते हैं, वो आपसे क्या कहना चाहते हैं, वो हमने आपको बताया। अगर ये रीडिंग आपसे मैच हुई है तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, क्योंकि जब आप कमेंट करके बताते हैं, आपने जो मैनिफेस्ट किया है वो बात अलग है, लेकिन आप अलग से कमेंट करके अगर बताएंगे तो हमें बहुत अच्छा लगेगा और हमें मोटिवेशन मिलेगा, है ना। बाकी आपकी अपनी इच्छा, ठीक है। जय श्री कृष्णा। अपना ख्याल रखिए, अपने अपनों का ख्याल रखिए। कौन क्या कहता है इस बारे में कभी भी मत सोचिए, क्योंकि देखिए लोगों का काम कहना ही होता है, वो पूरी ज़िंदगी कहेंगे, और आपको ज़्यादा लोगों की नहीं अपनी परवाह करनी है, अपने खुशियों की परवाह करनी है। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार हैं, आपका मन कहता हो, आपकी आत्मा कहती हो, तो आप इस चैनल को लाइक करके, शेयर करके, सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कर सकते हैं, ठीक है। जय श्री कृष्णा। ऑप्शन नंबर टू, कैसे हैं आप? हम आशा करते हैं कि आप स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, खुश होंगे और अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे, ढेर सारी ढेर सारी सफलता हासिल कर रहे होंगे। चलिए अब आपकी बारी है, लिखिए कि हाँ ईश्वर के आशीर्वाद से मैं बहुत खुश हूँ। और जितनी फीलिंग्स के साथ फील करके चीज़ों को लिखेंगे उतना ही अच्छा होगा आपके लिए कि हाँ मैं बहुत खुश हूँ, हाँ मैं बहुत स्वस्थ हूँ, मैं बहुत मस्त हूँ, मैं अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ रही हूँ, आगे बढ़ रहा हूँ, मैं ढेर सारी सफलता हासिल कर रही हूँ, ढेर सारी सफलता हासिल कर रहा हूँ, क्योंकि मुझ पर ईश्वर का बहुत बहुत आशीर्वाद है। Thank you, thank you universe. लिखिए, अभी इसी वक्त लिखिए, पहले लिखिए उसके बाद आगे की बात होगी। क्यों लिखवा रहे हैं हम आपसे? हमारा कोई लोभ नहीं है, कोई लालच नहीं है, ये एक स्ट्रांग manifestation है। हमें नहीं पता कि कितने लोगों के पास टाइम है डेली डेली अपनी विशेष लिखने का, हमें नहीं पता, लेकिन हमें ऐसा लगता है कि आप लोग जितने प्यार से हमें सुनते हैं आप उतने ही प्यार से लिख भी सकते हैं। हम चाहते हैं कि आपकी ज़िंदगी में परिवर्तन हो, आप जाने अनजाने अच्छी चीज़ें मैनिफेस्ट करें, बुरी चीज़ें नहीं। नेगेटिव लिखेंगे तो नेगेटिव मैनिफेस्ट होगा, पॉजिटिव लिखेंगे तो पॉजिटिव मैनिफेस्ट होगा। हम्म? हमारा उद्देश्य सिर्फ रीडिंग करना नहीं है, हमारा उद्देश्य मोटिवेशन देना है, आपको सही रास्ते पर ले जाना है, आपकी ज़िंदगी में खुशियाँ भरनी है। हमारा उद्देश्य आप सबको आपका जो सोल पर्पस है उसे याद दिलाना है। सहारा टैरो हो सकता है, सहारा कुछ भी हो सकता है। हम्म? हम आशा करते हैं कि आपने लिख लिया होगा। डियर, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके channel spiritual love 1111 में। वो आपसे क्या बोलना चाहते हैं, वो आपसे क्या कहना चाहते हैं? सबसे पहले साइन और एलिमेंट्स बताते हैं आपको। इधर एरीज, लियो, सैजिटेरियस बहुत स्ट्रांग है। मेष, सिंह, धनु राशि, फायर साइन, अग्नि तत्व, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न, वृषभ, कन्या, मकर राशि, पृथ्वी तत्व, earth element, Cancer, Scorpio, Pisces भी है, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि, जल तत्व, और जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस भी है, मिथुन, तुला, कुंभ राशि, वायु तत्व, एयर एलिमेंट। ठीक है, चलिए इनकी डेट ऑफ बर्थ बता देते हैं हम आपको। इनकी डेट ऑफ बर्थ हो सकती है किसी महीने की 12 तारीख, 18 तारीख, 25 तारीख, 9 तारीख, 5 तारीख, 14 तारीख, 2 तारीख, 22 तारीख, 1 तारीख, 10 तारीख, 20 तारीख, 31 तारीख, 13 तारीख, हम्म, 8 तारीख, अठारह तारीख, ग्यारह तारीख, ठीक है। बर्थ मंथ नवंबर, जून, सितंबर, मई, जनवरी, फरवरी, बस। Initial R H O S A N P T I V U K G H C O D N, ठीक है। ये है उनका इनिशियल। देखिए इधर ना सेपरेशन की स्थिति है और इधर मिसअंडरस्टैंडिंग बहुत ज़्यादा है। ये जो व्यक्ति हैं जिनके लिए आप रीडिंग देख रहे हैं, थोड़ा सा हम मंद बुद्धि कह दें क्या, बुरा तो नहीं लगेगा आपको? मंद बुद्धि का मतलब ये होता है कि अपना दिमाग इस्तेमाल नहीं करना, खुद का कोई सेंस ही नहीं है, बिल्कुल सेंसलेस बातें करना, बेवकूफ़ लोगों की बातें सुनना, बेवकूफ़ बेवकूफ़ लोगों की बातों में आ जाना, फिर दूसरों पर टेस्ट करके झगड़ा करना, लड़ाई करना, मतलब कि इनको बहकाना, इनको इधर उधर की बातों में लाना बड़ा आसान है। ट्रस्ट इशू बहुत ज़्यादा है इधर। और इसमें थर्ड पार्टी ना, थर्ड पार्टी एक दो नहीं है, बहुत है। मतलब कि इनके दोस्तों का, इनकी फैमिली का बहुत बहुत इंटरफेयर है आपके कनेक्शन में, बहुत मतलब आपके रिश्ते में बहुत इंटरफेयर है। इनको भड़काते ही रहते हैं, भड़काते ही रहते हैं और भड़क भड़क कर, भड़क भड़क कर आज ये डिप्रेशन में है। मतलब आप दोनों ही अलग हैं। कुछ लोगों के पार्टनर हैं थोड़े ठीक ठाक, जब उन्होंने मतलब उनकी फैमिली ने देखा कि ये बंदा हमारी बात नहीं सुन रहा है, या फिर कोई थर्ड पार्टी थी, जब उसने देखा कि ये बात नहीं सुन रहा है, तो उसने बस छल विद्या का इस्तेमाल किया। छल विद्या समझ रहे हैं आप, ब्लैक मैजिक। फिर उसने दूसरा तरीका इस्तेमाल किया आप लोगों को अलग करने का। तो मतलब फाइनली वो लोग सक्सेस हो गए हैं।
सक्सेस हो गए हैं और अलग कर दिया आप लोगों को। पहले देखो, अलग करना भी इतना आसान क्यों हो गया? पहले इन्हें आपसे ना सोल लेवल पर प्यार नहीं था। पहले एक होता है ना आकर्षण, आकर्षण, अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा, तो आकर्षण बहुत ज़्यादा था और इसी वजह से कोई कुछ भी भड़का रहा है, कोई कुछ भी कह रहा है, तो ऐसा नहीं कि पहले आपसे पूछें, आपसे कहें कि क्या ये बात सच है। और फिर कभी-कभी लोग अगर भड़का भी दें आपके पार्टनर के बारे में आपको, और आपको लगता है कि ऐसा वो नहीं है, तो इस बात पर भड़कने की कोई ज़रूरत भी नहीं है। कभी-कभी आंखों का देखा और कानों का सुना भी गलत हो जाता है, क्योंकि बात कुछ और ही निकलती है। जैसे कि मान लीजिए हम आपको एक एग्जांपल दें कि आजकल, अ, यूट्यूब पर बहुत ज़्यादा ऐसा होता है कि किसी इंसान की कोई बड़ी वीडियो है, वो किसी अहम मुद्दे पर बात कर रहा है, तो लोग क्या करते हैं, जो, अ, उनके अपोजिट होते हैं, वो उस छोटी सी क्लिप को वहीं से बस उतनी काट कर शॉर्ट वीडियो डाल देते हैं और लोग सुनते पब्लिक भड़क जाती है, अरे ये बात बोली, अरे ये बात बोली। जब हम पूरी बात सुनेंगे तो हमें पता चलेगा अच्छा इस वजह से बात बोली गई थी। हो सकता है कि फॉर एग्जाम्पल हो वो, लेकिन क्या करते हैं लोग कि ऐसा करते हैं। तो ऐसा ही जो ये पर्सन है ना जिनके लिए आप रीडिंग देख रहे हैं, तो इन्होंने ऐसा बहुत किया है, बिना सोचे समझे कुछ भी बोल देना, बेइज्जती कर देना, दिल तोड़ देना, कुछ भी कह देना, लड़ाई झगड़े करने लग जाना। जैसे कि एक लिमिट क्रॉस करके, लिमिट तोड़ के दर्द देना। ये भी ना सोचना कि जो मैंने बोल दिया है उससे उसको कितनी तकलीफ़ हुई होगी। कहते हैं शब्द संवारे बोलिए, शब्द संवारे बोलिए, शब्द के हाथ न पाओ, और एक शब्द औषधि करे और एक शब्द करे घाव। सब शब्दों का खेल है। इतना महान तो कोई नहीं जो इंटेंशन को समझ ले। कुछ ही लोग होते हैं जो शब्दों के पीछे की इंटेंशन को समझते हैं। इसी वजह से शब्दों पर थोड़ा सा ध्यान दें आप, आप अपने रिश्ते में, क्योंकि एक शब्द वही है जो औषधि का काम कर सकता है और एक शब्द सीधे घाव कर सकता है, और ऐसी जगह घाव कर सकता है कि जो घाव जल्दी भरे ना। तो यहाँ पर ना इतने बुरे बुरे शब्दों का इस्तेमाल हुआ है इस रिश्ते में कि आप टूट से गए।
आप टूट से गए, लेकिन जो लोग टूटते हैं ज़रूरी नहीं है कि उनका कोई होता नहीं है, वो ज़िंदगी भर टूटे ही रहेंगे। इधर हम बता देते हैं कुछ लोग ट्विन सोल जर्नी वाले भी हैं जो शायद देख रहे हैं अपने डिवाइन काउंटर पार्ट के लिए। सही है, हम मस्कुलाइन को भी मंद बुद्धि बोल सकते हैं, वो है मंद बुद्धि, इसमें कोई शक नहीं है। उसको अपना कुछ दिमाग लगाना ही नहीं होता, उसका अपना कोई सेंस ही नहीं है। जिसने जो कह दिया अच्छा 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 सुन लिया, भड़क गया, ठीक है। तो बस इस वजह से ये कनेक्शन टूटता हुआ नज़र आ रहा है। लेकिन अब क्या है, डिप्रेशन और एंजाइटी की स्थिति में तो वो खुद अकेले है ना। जिन लोगों ने ख़त्म किया रिश्ता, जिन लोगों ने तोड़ा, वो तो मस्त हैं, पर वो तो रो रहा है, वो तो तड़प रहा है। उसे पता क्या याद आ रहा है? आप जो उससे स्पिरिचुअल बातें किया करते थे, आप जो उससे आत्मा की बातें किया करते थे, आप जो उससे प्रेम की बातें किया करते थे, आप जो उससे बहुत गहरी गहरी बातें किया करते थे, आज उसे वो सब कुछ याद आता है। आपको इन्होंने तोड़ा, लेकिन ईश्वर ने संभाल लिया है कहीं ना कहीं। उनके जैसी नेगेटिव स्थिति आपकी नहीं है। इन्होंने तोड़ा सही, आपको बहुत तोड़ा, लेकिन आप संभल गए, क्योंकि टूटना भी ज़रूरी होता है। कभी-कभी इंसान इस गहरी नींद में होता है कि जब तक उसको लात जूते ना पड़े तब तक वो उठता ही नहीं है। अब लात जूते बातों के हो सकते हैं, समझ रहे हैं? तो जब तक उसको बुरी तरह से तोड़ा ना जाए तब तक वो उठता नहीं, समझता नहीं है, उसके अंदर अवेयरनेस नहीं आती, उसका दिमाग नहीं खुलता। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर जो आप टूटे वो इसी वजह से कि आपकी स्पिरिचुअल ग्रोथ हो सके। आप इधर से अपना ध्यान हटा के अपनी जो आपकी पर्सनल लाइफ है, जो आपकी, जिसके लिए आपने धरती पर जन्म लिया है, जो आपका सोल पर्पस है, थोड़ा आप उस पर ध्यान दें। तो ईश्वर ने आपको संभाल लिया, ईश्वर ने आपको संभाल लिया है। पर यह व्यक्ति बहुत ज़्यादा दुखी है, तनावपूर्ण स्थिति में है बहुत ज़्यादा। और अगर आप इनको माफ़ नहीं करते हैं, आप इन्हें एक्सेप्ट नहीं करते हैं, तो ये अभी जहाँ रहते हैं ये वहाँ से कहीं जाने के बारे में भी सोच सकते हैं। इनके दिमाग में चल रहा है ये, मतलब इनकी एनर्जी हमें शिफ्ट होते हुए नज़र आ रही है। या तो ये कुछ और बड़ा गलत कदम उठा लेंगे, कैसा कुछ भी समझ लो, और या तो अभी जहाँ रह रहे हैं वहाँ से कहीं दूर चले जाएंगे। ऐसा नहीं कि चीज़ें ठीक करने की कोशिश नहीं करेंगे, करेंगे, क्योंकि देखो ये कनेक्शन बहुत स्ट्रांग है। पहले हमने वो कहा ना, इनका दिमाग काम नहीं कर रहा था, दिमाग नहीं चल रहा था, अब इनका दिमाग दिमाग सब चलने लगा है।
ये पता है आपसे क्या बोलना चाहते हैं कि मैं हर वक्त ईश्वर से सिर्फ तुम्हें मांग रहा हूँ, सिर्फ तुम्हें मांग रही हूँ। मैं पूरे ब्रह्मांड की जो सकारात्मक आत्माएं हैं, जो चेतनाएं हैं, मैं उनसे यही प्रार्थना कर रहा हूँ, यही प्रार्थना कर रही हूँ कि हमारे बीच सब कुछ ठीक कर दीजिए, क्योंकि बहुत बिगड़ गया है। इनको बिल्कुल सुकून नहीं मिल रहा है। इतनी घबराहट है कि इनकी रातों की नींद उड़ी हुई है, बहुत बेचैनी है और बहुत पैसे कमाकर भी इनका कुछ हुआ नहीं। पैसे कहाँ सुकून देते हैं? पैसों से प्यार नहीं मिलता है, पैसों से शरीर मिलता है केवल। जो बिकाऊ शरीर होता है सिर्फ वो मिल जाता है। सच्चा प्यार पैसों से नहीं खरीदा जा सकता और नहीं मिलता। नहीं है इनकी ज़िंदगी में सच्चा प्यार। ना इनके अपने इनसे प्यार करते हैं, इनके अपने भी इन्हें मतलब के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो हम बता रहे हैं कि कुछ लोगों को तो भड़काकर आपसे दूर किया गया, ठीक है, मतलब किसी अदर पर्सन ने, फ्रेंड हो सकते हैं, फैमिली हो सकती है, रिलेटिव हो सकते हैं, कोई भी जिन्होंने भड़का के अलग किया। और कुछ लोगों की फैमिली ने इनको अपने कंट्रोल में हमेशा हमेशा के लिए रखने के लिए ब्लैक मैजिक का सहारा लिया। टूटे आप दोनों, पर वो आज भी टूटे हैं और आप संभल गए हैं। लेकिन बहुत बेबस है व्यक्ति, बहुत बंधा हुआ है, थोड़ा सामाजिक टाइप का है ना ये, कि मेल हो फीमेल हो। जैसे कुछ लोग होते हैं ना कि चाहे वो मर जाएं लेकिन अपनी मर्यादा से हटकर एक कदम भी नहीं उठाएंगे, चाहे वो मर जाएं लेकिन परिवार के खिलाफ एक कदम भी नहीं निकालेंगे। उन्हें समाज की सबकी बड़ी परवाह होती है। आज एक बात कहें, ये ट्विन सोल जर्नी है तो यहाँ पर हम स्पिरिचुअल बातें कर सकते हैं। कुछ लोग कभी-कभी बोल देते हैं कुछ भी उल्टा सीधा कमेंट में, खैर हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन हम बता रहे हैं कि अगर आप सिर्फ मेन बातें जानना चाहते हैं तो आप इतना समझ लेना कि आप ट्विन सोल जर्नी में नहीं हैं। हम आपको हमेशा स्पिरिचुअलिटी से जोड़ना चाहते हैं और आपके पार्टनर से आपका यूनियन रियूनियन कराना चाहते हैं, उसी से रिलेटेड बातें हम आपको बताना चाहते हैं कि कभी-कभी ऐसा होता है कि वो इंसान भी गलत नहीं होता है, सिर्फ हमें दिखाया जाता है। कभी-कभी ईश्वर एक स्क्रिप्ट लिखते हैं, एंजल्स एक स्क्रिप्ट की तरह हमारी ज़िंदगी में सब कुछ करते हैं, उसे गलत ठहराते हैं, उसको गलत बहुत ज़्यादा दिखाते हैं, उसको उससे गलतियां करवाते हैं करवाते हैं क्योंकि देखो कुछ कर्मा आपका भी होता है, कुछ कर्मा उसका भी होता है, तो दोनों दर्द भुगतते हो। लेकिन एक होता है कि दर्द में रो रो कर रो रो कर जाग जाता है, पर एक होता है कि वो कभी समझ ही नहीं पाता। ये इतना ज़्यादा सोशल हो चुके हैं कि अपनी खुशी के बारे में सोचते ही नहीं हैं।
और ये समाज जब तक आप ज़िंदा हैं तब तक भी कहेगा, और जब आप मर जाएंगे तब तक भी कहता रहेगा। इंसान ख़त्म हो जाता पर समाज ख़त्म नहीं होता है। तो समाज की परवाह उतनी ही करें जितना करनी चाहिए, उतनी ना करें कि ज़िंदगी ख़त्म हो जाए, आप मर के चले जाएं, फिर दो चार जन्म लेकर आएँ, फिर मर के चले जाएं, फिर भी आप ज़िंदगी ना जी सकें। हम ये नहीं कहते कुछ गलत करें आप, लेकिन समाज की उतनी परवाह करें जितना करनी चाहिए। समाज आपको किसी भी तरीके से स्वीकार नहीं करेगा। समाज आप में कोई ना कोई कमी निकालता रहेगा। और समाज कौन है? ये दो चार पांच लोग या ये समाज? हाँ, आपके रिश्तेदार, आपके पड़ोसी, यही सब समाज के लोग हैं। और समाज कोई अलग व्यक्ति थोड़ी है, दो चार पांच लोगों का समूह ही समाज कहलाता है। तो प्लीज़ थोड़ा सा आप भी ऐसा सोचना, ठीक है। और हाँ, ये व्यक्ति गुस्से का नहीं, ये व्यक्ति दया का पात्र है। तो माफ़ कर दीजिए प्लीज़, माफ़ कर दीजिए और एक्सेप्ट कर लीजिए। नहीं रह सकता ये आपके बिना, इसका कोई नहीं आपके बिना, मर जाएगा ये। सब इसको इस्तेमाल करने वाले हैं, किसी भी लेवल तक इसे हर्ट करने वाले हैं, लिमिट तोड़ के इसके ऊपर बर्डन है। पर अब धीरे धीरे ये जागने लगा है, धीरे धीरे इसे इसकी गलती का एहसास होने लगा है और ये आपके साथ फिर से ज़िंदगी में आगे बढ़ना चाहता है। थोड़ा सा ईगो आज भी है और ईगो की वजह से चीज़ें अपनी तरफ से शुरू नहीं कर रहा है ये। आप सोच रहे हैं ना कि जब इतना तड़प रहा है तो कॉल मैसेज क्यों नहीं कर रहा है, हाथ में ताले लगे हैं क्या? नहीं, लेकिन थोड़ा सा होता है कुछ लोगों को पहले से झुकने की आदत नहीं होती है। तो अगर ये थोड़ी सी भी कोशिश करें तो आप माफ़ कर देना, ठीक है। इनकी जो एनर्जी है, हम आपको सॉन्ग सुनाते हैं, ठीक है। आंखें बंद करिए आप, आंखें बंद करेंगे तो फील कर पाएंगे, नहीं करेंगे तो फील नहीं होगा सॉन्ग। तुम बिन क्या है जीना, क्या है जीना, तुम बिन क्या है जीना, तुम बिन जिया जाए कैसे, कैसे जिया जाए तुम बिन। सदियों सी लंबी है रातें, सदियों से लंबे हुए दिन, आ जाओ लौट कर तुम, ये दिल कह रहा है, तुम बिन जिया जाए कैसे, कैसे जिया जाए तुम बिन।
सदियों से लंबी है रातें, सदियों से लंबे हुए दिन, आ जाओ लौट कर तुम। ये दिल कह रहा है, क्या क्या न सोचा था मैंने, क्या क्या न सपने सजाए, क्या क्या न चाहा था दिल ने, क्या क्या न अरमां जगाए, क्या क्या न अरमां जगाए। इस दिल से तूफ़ान गुज़रते हैं, तुम बिन न जीते न मरते हैं, आ जाओ लौट कर तुम। ये दिल कह रहा है, तुम बिन जिया जाए कैसे, कैसे जिया जाए तुम बिन, आ जाओ लौट कर तुम। ये दिल कह रहा है, तुम बिन जिया जाए कैसे, कैसे जिया जाए तुम बिन, आ जाओ लौट कर तुम। ये दिल कह रहा है, ये दिल कह रहा है। देखिए, हमें पता है याद आप भी करते हैं, बहुत याद करते हैं, आपको भी बहुत याद आती है, लेकिन एक समय पर लिमिट क्रॉस हो जाती है बार बार अपने आप को झुकाने की। और कहीं ना कहीं आप ऐसे व्यक्ति नहीं हैं, आपको भी आपका आत्मसम्मान प्यारा है। कोई इंसान बार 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 आपके आत्मसम्मान को ठेस पहुंचा रहा हो तो बार बार उसके सामने झुकना भी नहीं चाहिए, हम समझ सकते हैं। लेकिन क्या करें, ये थोड़ा सा ईगोस्टिक है, थोड़ा सा, लेकिन ये दिल का बुरा नहीं है, ये व्यक्ति दिल का बुरा नहीं है। ये बस यूँ कहो कि इसके पास इतना दिमाग नहीं है कि किस बात पर रिएक्ट करना चाहिए, किस बात पर नहीं करना चाहिए। और कभी-कभी ये हरकतें ओवर कर देते हैं। इन्होंने किया भी है, इन्होंने कभी-कभी बहुत हद से ज़्यादा ही, मतलब कि ऐसी ऐसी चीज़ें बोल दी हैं कि बस ऐसा लगता था कि कभी इसकी शक्ल ना देखो, कभी इससे बात ना करो। लेकिन आपको पता है, स्पिरिचुअल जर्नी में अगर दो चीज़ें आप रखते हैं तो ही आप एक सफल व्यक्ति बन सकते हैं। क्या?
फॉरगिवनेस और ग्रेटिट्यूड, क्षमादान और आभार। अगर आप किसी से बहुत ज़्यादा नाराज़ भी हैं तो भी आप अपनी ज़िंदगी में आगे नहीं बढ़ सकते। कहते किसी को माफ़ करना सबसे बड़ी बात है, बहुत बड़ा काम है, तो माफ़ कर दीजिए ना। हमें पता आपको भी इनकी बहुत याद आती है, आप इसीलिए रीडिंग देख रहे हैं क्योंकि याद आती है और आपको यही लगता है कि अब क्या चल रहा है इसकी ज़िंदगी में, अब अब इसमें क्या परिवर्तन है, कुछ बदला कि नहीं, कुछ समझा कि नहीं। हाँ हाँ, समझ गए हैं, ये समझ गए हैं। इनकी अंतरात्मा अब आपके प्यार को पहचानने लगी है। इनकी अंतरात्मा सही और गलत का फ़र्क करना जानने लगी है। इनकी आत्मा समझ चुकी है कि कौन मेरा है, कौन पराया है। और ये हर चीज़ को बहुत गहराई से समझ रहे हैं क्योंकि ईश्वर भी कहीं ना कहीं इन्हें समझा ही रहे हैं। और देखो, एक बात और भी होती है कि अगर आप स्पिरिचुअल जर्नी में हैं, आप ट्विन सोल जर्नी में हैं, तो जब भी आप मेडिटेशन करते हैं, जब भी आप पॉजिटिव होते हैं, तो उसका कुछ अंश, उसका कुछ परसेंट इनको भी मिलता है, क्योंकि वो आपकी ही आत्मा का एक हिस्सा है। ठीक है, तो वो सब इन्हें भी मिलेगा। और अक्सर ऐसा होता है कि जब आप परेशान होंगे फिर वो परेशान होगा, उसकी लाइफ में कुछ गलत चल रहा होगा, वो रो रहा होगा, वो डिमोटिवेट होगा, वो होपलेस होगा, तो उसकी एनर्जी आपको तुरंत प्रभावित करेगी, आपको तुरंत फील होगा कि कुछ तो कुछ तो हुआ। आपको अचानक ही सैड एनर्जी दबोच लेगी, अचानक ही आपको गुस्सा आने लगेगा। मतलब कि आप दोनों की एनर्जी एक दूसरे को प्रभावित करती है। यही है ट्विन सोल जर्नी, समझ रहे, यही है ट्विन सोल जर्नी। तो इन्हें माफ़ कर दीजिए और हो सके तो एक चांस और दीजिए, ठीक है? क्योंकि ट्विन सोल जर्नी में आप चाह कर भी अलग नहीं हो सकते, चाहे कितनी भी बड़ी गलतियां हो जाएं, क्योंकि ये प्यार एक अलग लेवल का प्यार होता है। इसमें बेकार की चीज़ों की कोई जगह नहीं होती है। बाकी आप खुद भी समझदार हैं। तो हमने आपको बताया कि वो क्या कहना चाहते हैं, क्या बोलना चाहते हैं। वो आपसे माफ़ी मांगना चाहते हैं और मांगेंगे भी, बस आप एक मौका दीजिए। अपनी सारी गलतियां सुधारेंगे जो जो उन्होंने की हैं, बस आप एक मौका दीजिए। हम आशा करते हैं कि आप समझ गए होंगे। अगर ये रीडिंग आपसे मैच हुई है तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। हमें जब आप बताते हैं कमेंट करके तो हमें मोटिवेशन मिलता है। ठीक है, जय श्री कृष्णा। अपना ख्याल रखिए, अपने अपनों का ख्याल रखिए। कौन क्या कहता है इस बारे में मत सोचिए, क्योंकि लोगों का काम सिर्फ कहना ही होता है और वो पूरी ज़िंदगी कहेंगे। आपको लोगों की नहीं, अपनी परवाह करनी है, अपने खुशियों की परवाह करनी है। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार हैं, आपका मन कहता हो, आपकी आत्मा कहती हो, तो आप इस चैनल को लाइक करके, शेयर करके, सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कर सकते हैं। ठीक है, जय श्री कृष्णा। आप सभी के हृदय में बैठे परमात्मा को हमारा सादर प्रणाम। ओम मणिपद्मे हम, ओम साई राम।